बिग बॉस 13 के विजेता सिर्धात शुकला ने शोग के दोरान अपनी सच्चाई और खेल से सब का खूर मनरंजन किया जिसके बाद उनकी जबरदस्ट फैन फॉलोइंग्स बन गई है वहीं पिछले कई दिनों से सिर्धात सोशल मीडिया पर भी बहुत आक्टिव हैं और अपने पोस्ट और पिक्चर से सिर्धात सुर्ख्यों में बने रहते हैं और अब सिर्धात अपने एक और ट्विट से सब का ध्यान अपनी ओर खीच रहे हैं सिर्धार्थ ने अपने ट्вीट में लिखा है आपके बारे में किसी के विचार को अपनी सच्चाई नहीं बनने देना चाहिए अपने आप को समझे अपने महत्व को समझे और कोई भी विचार आपको प्रभावित नहीं करेगा और सिर्धार्थ का ये ट् tiad fans को बहुत आ रहा है इसके अलावा हाली में सिधार्ट शुक्ला ने एक इंटर्विव के दॉरान बताया था कि उनके लिए प्यार का अस्थी मतलब क्या है और सिधार्ट ने कहा था कि मेरे हिसाब से प्यार जब होता है जब इनसान कैसा दिखता है और क्या करता है इसे कोई मतलब नहीं होता जब हम किसी को जज करना बंद कर दे और वो जैसा है उसे वैसे स्विकारे वो प्यार है जिसके बाद से सद्धात के लिए उनके फैंस का प्यार और बढ़ गया है बिग बॉस 13 का अब फिनाले जल्द ही होने वाला है ऐसे में शो के दमदार प्रतिभागी सद्धार शुकला को लेकर कई तरह की बाते हो रही हैं जहां सोशल मीडिया पर एक तरफ सद्धात के फैंस ने उन्हें विजेता घोशित कर दिया है तो वहीं दूसरी तरफ सद्धात को ना पसंद करने वाले लगतार सिट के खिलाफ नेगेटिव बातों को फैला रही है और कहा जा रहा है कि सद्धात के लिए विग बॉस पक्षपात कर रहा है और अब सद्धात के इमिज को गिराने के लिए सद्धात शुकला की गिरफतारी वाला एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रहा है और इस वीडियो में मुंबई पुलिस से धाशुकला को पुलिस वैन में बैठा रही है वैसे ये वीडियो बहुत पुराना है आपको बता दे 22 जुलाई साल 2018 को मुंबई पुलिस ने सिट को गिरफतार किया था क्योंकि उन पर आरोप था कि वो बहुत तेजी से कार चला रहे थे और अपने कार के तेज रफतार के कारण वो संतूलन भी खो बैटे थे और कार रुखने तक वो तीन कारों को धका भी मार चुके थे और इस पूरी घटना में तीन लोगों को अस्पताल तक जाना पड़ा था इसलिए सिटार शुकला को सरक पर गरड़ धंग से कार चलाने को लेकर आई पी सी की धारा 279, 337 और 427 के तहत मामरा दर्ज कराए गये थे लेकिन उन्हें बाद में 5000 रुपे के जुर्माना लगा कर छोड़ दिया गया था वही इस वीडियो के सामने आने से सिधात की छवी बिगरने का अंदेशा लगाया जा रहा है और ये वीडियो बिग बॉस के अंदर सिधात के गुसेल रवये के साथ भी जोड़ा जा रहा है जहां शो के शुरुआती दोर में अक्सर सिधात दूसरे प्रतिभागियों के साथ धक्का मुकी करते देखेंगे इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है नीची दिएगे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं बॉलिवट की सभी चटपटी और मज़िदार खबरों को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और हमारी वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें